दर्शकों नमस्कार, Rishu Jyotish में आपका स्वागत है। दर्शकों, Rishu Jyotish समय समय पर आपका मार्गदर्शन करता रहा है। आज हम एक महत्वपूर्ण विषय पर विचार करेंगे जो कि हमारे जीवन यापन के लिए बहुत आवश्यक है। प्रत्येक प्राणी को अपना व्यवसाय, अपना व्यापार जीवन यापन के लिए करना पड़ता है। अब ज़रूरत ये होती है कि वह कौन सा व्यापार या व्यवसाय करे। दर्शकों, सबसे पहला आप अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण कराएँ। आपकी जन्म जन्म कुंडली के आधार पर आपकी धन की स्थिति क्या है और कौन सा व्यवसाय कर सकते हैं, कौन सा व्यापार कर सकते हैं। क्योंकि व्यापार के कारक ग्रह हैं जैसे बुध है, और व्यापार छोटा हो या बड़ा हो, व्यवसाय छोटा हो या बड़ा हो, अपने सुविधा के अनुकार अनुकूल हर आदमी को करना पड़ता है। अधिक पूंजी व्यवसाय में लगाने पर यह भी देखना अनिवार्य है कि क्या कर्ज लेना ज़रूरी है या कर्ज लेने के बाद कर्ज दिया भी जा सकता है, कहीं दिवालिया तो नहीं हो जाओगे। इन सब बातों का विवरण आपको जन्म कुंडली में मिलेगा। जब आपकी जन्म कुंडली यह बता देती है कि आप यह व्यवसाय करने में फ़ायदा होगा, फिर आता है मुहूर्त। दर्शकों, मुहूर्त किसी भी चीज़ का है, एक बहुत बलवान और बहुत बड़ी चीज़ और बहुत अहम रखता है। दर्शकों, जब आप मुहूर्त निकलवा लेते हैं हमारे विद्वानों से, पंडित से, तो उसके साथ साथ यह विचार करना अनिवार्य है कि लग्न और लग्नेश की गोचर में क्या स्थिति है। आपका लग्न लग्नेश पीड़ित तो नहीं है, आपका लग्नेश नीच राशि या शत्रु राशि या किसी प्रकार पापकर्तरी योग में तो नहीं है, या आपका लग्नेश कुंडली के छठे, आठवें, बारहवें भाव में तो गोचर नहीं कर रहा है। यदि ऐसा है तो आप कोई भी व्यापार या व्यवसाय करेंगे, हानि के अलावा आपको कुछ नहीं लगेगा। दूसरा बिंदु है दर्शकों, सूर्य का भ्रमण। आपके नक्षत्र से जब सूर्य का भ्रमण सत्रहवें नक्षत्र में हो रहा है और उस समय आप व्यापार करते हैं तो हानि के अलावा कुछ नहीं लगेगा। नक्षत्र वह है जिस समय जातक जन्म लेता है, चंद्रमा जिस नक्षत्र में होता है वह नक्षत्र होता है। उदाहरण के तौर पर यदि मान लिया आपका अश्विनी नक्षत्र है और अश्विनी नक्षत्र से सत्रहवां नक्षत्र अनुराधा पड़ता है और आप जब व्यापार का आरंभ करने जा रहे हैं उस टाइम पर सूर्य अगर अनुराधा नक्षत्र में है तो मेरे दर्शकों हानि के अलावा कुछ हाथ नहीं लगेगा। तीसरा बिंदु है, कुंडली में यदि शनि आपका योग कारक है या अशुभ है, वो निर्णय करना अनिवार्य है। और गोचर में शनि की स्थिति क्या है? गोचर में यदि साढ़े सती चली हुई है और शनि अशुभ है, चंद्रमा के ऊपर प्रभाव है, तो आपका मानसिक बल कमजोर होगा, आपका व्यापार में घाटा होगा। दर्शकों, मैंने अपने अनुभव में ये पाया है कि मनुष्य व्यापार करने चल पड़ता है और मुहूर्त भी निकलवा लेता है, लेकिन इन तीन बातों का ध्यान नहीं रखता, फिर घाटा खाकर बैठ जाता है। मैंने आज व्यापार शुरू करने के तीन बहुत बड़े बिंदु के बारे में आपको जानकारी दी। आपको अगर ये मेरा वीडियो महत्वपूर्ण लगे, अच्छा लगे, तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों को शेयर करना, ताकि उनका भी मार्गदर्शन हो सके और वो भी होने वाले हानि से बच सके। दर्शकों, मुझे उम्मीद है कि आप अपने व्यापार में सफल होंगे और बताए हुए ये ज्योतिष आधार के बिंदुओं का पालन करके सुखी जीवन व्यतीत करेंगे। धन्यवाद।